दोस्तों, आप अंबानी, टाटा, बिरला और ऐसे कई टॉप बिजनेसमैन को जानते ही हैं, इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इंडिया के टॉप सेल्फ मेड billionaires के बारे में। तो इस इंटरेस्टिंग वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर पर कामत ब्रदर्स के नाम से मशहूर Nikhil Kamath और Nitin Kamath, जो कि इंडिया की सबसे बड़ी स्टॉक ब्रोकरेज कंपनी ज़ेरोधा के को फाउंडर हैं। अभी हाल ही में दो हज़ार बीस की I I F L Wealth Hurun India forty and under self made rich की लिस्ट जारी की गई है, जिसमें कामत ब्रदर्स चौबीस हजार करोड़ की कुल संपत्ति के साथ पहले पायदान पर है। दोस्तों, I I F L Wealth Hurun India forty की लिस्ट में ऐसे बिजनेसमैन को शामिल किया जाता है जो सेल्फ मेड हो, यानी कि जिन्हें बिजनेस विरासत में ना मिला हो और साथ ही जिनकी संपत्ति एक हज़ार करोड़ से अधिक हो। साल दो हज़ार दस में बहुत कम लागत से कामत ब्रदर्स ने पहली ऑनलाइन ब्रोकरेज फर्म ज़ेरोधा की स्थापना की थी। Zerodha company equity, bond, currency, commodity और म्यूचुअल फंड्स में ट्रेडिंग ऑफर करती है। कंपनी हर एक ट्रेड के लिए सिर्फ बीस रुपए चार्ज करती है, चाहे उसका साइज कितना भी बड़ा क्यों ना हो। हर महीने इस कंपनी में दो लाख से भी ज्यादा अकाउंट खुलते हैं और साथ ही ये कंपनी निवेशकों को रिटेल ट्रेडिंग और शेयर मार्केट में ट्रेडिंग के लिए जागरूक करने और उन्हें जानकारी देने के लिए ऑनलाइन एजुकेशन क्लासेस भी चलाती है। इसके बाद सेकंड नंबर पे Divyank Turakhiya और भाविन तुरखिया। मुंबई में रहने वाले तुरखिया ब्रदर्स ने टेक्नोलॉजी स्टार्टअप में बहुत नाम कमाया है। दो हज़ार सोलह में तुरखिया ब्रदर्स ने अपना एडवर्टाइजिंग टेक्नोलॉजी स्टार्टअप, जिसका नाम मीडिया डॉट नेट है, एक चाइना की मेटेनो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी कंपनी को बेच दिया। अपने इस स्टार्टअप को बेचकर तुरखिया ब्रदर्स रातों रात अरबपतियों की लिस्ट में शामिल हो गए। कहा जाता है ये एडवर्टाइजिंग टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में सबसे बड़ा विलय अधिग्रहण है। इससे पहले गूगल ने एडमॉब का सात सौ पचास मिलियन डॉलर और ट्विटर ने मोबअप का तीन सौ पचास मिलियन डॉलर में अधिग्रहण किया था। दिव्यांग ने एक इंटरव्यू में बताया कि इस डील के बाद हम एक पॉइंट चार बिलियन डॉलर का कारोबार संभाल रहे हैं। ये दोनों भाई एक ही जगह से कई सारे स्टार्टअप रन करते हैं। और साथ ही आपको बता दूं कि ये चौदह हजार करोड़ की कुल संपत्ति के साथ I I F L Wealth Hurun India forty and under self made rich की लिस्ट में सेकंड नंबर पे है। इसके बाद थर्ड नंबर पे है सुजीत कुमार, अमोद मालविया और Vaibhav Gupta, जो कि उड़ान कंपनी के को फाउंडर हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि ये तीनों पहले फ्लिपकार्ट में एम्प्लॉय थे, जिन्होंने दो हज़ार सोलह में उड़ान कंपनी की स्थापना की और आज दो हज़ार बीस की I I F L Wealth Hurun India forty and under self made rich की लिस्ट में तेरह हजार करोड़ की कुल संपत्ति के साथ तीसरे नंबर पे हैं। उड़ान एक B to B trade market place है, जहां पर मैन्युफैक्चरर और होलसेलर अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू रिटेलर्स को बेच सकते हैं। इसका मेन मोटिव छोटे दुकानदारों को बढ़ावा देना ही है। उड़ान कंपनी यूनिकॉर्न क्लब में भी शामिल हो चुकी है। दोस्तों, यूनिकॉर्न क्लब का मतलब है कि जब किसी स्टार्टअप की वैल्यू वन बिलियन डॉलर या उससे ज्यादा हो जाए तो वो कंपनी यूनिकॉर्न क्लब के अंदर शामिल हो जाती है। इसके बाद फोर्थ नंबर पे रिजू रविंद्रन, जो कि एक लर्निंग ऐप बायजूस के फाउंडर हैं। रविंद्रन ने बायजूस की स्थापना दो हज़ार बारह में की थी। बायजूस छठी से बारहवीं क्लास के बच्चों के लिए प्रोग्राम चलाती है और साथ ही ग्रेजुएट्स को कैट, I S, G R E और जीमैट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी में भी मदद करती है। इस ऐप की खासियत ये है कि ये सिर्फ थ्योरी पर नहीं बल्कि विजुअल और कंटेक्चुअल लर्निंग पर भी ध्यान देती है।
बायजूस ने क्लासरूम टीचिंग के साथ शुरुआत की थी और अब ये एक टेक्नोलॉजी कंपनी के तौर पर उभर रही है। दो हज़ार पंद्रह में ऐप लॉन्च करने के बाद बायजूस का कारोबार बिल्कुल बदल गया। अब बायजूस के रेवेन्यू में इस ऐप का योगदान नब्बे प्रतिशत है। इन्होंने दो हज़ार ग्यारह से बारह में अपने ऑपरेशन के पहले साल में चार करोड़ रुपए का रेवेन्यू किया और फिर दो हज़ार पंद्रह से सोलह में इनका रेवेन्यू बढ़कर एक सौ बीस करोड़ हो गया। आज रविंद्रन की कुल संपत्ति सात हज़ार आठ सौ करोड़ है। इसके बाद फिफ्थ नंबर पर बिन्नी बंसल और सचिन बंसल, जो कि फ्लिपकार्ट के फाउंडर हैं। दोस्तों फ्लिपकार्ट एक ई कॉमर्स कंपनी है जिसे बिन्नी बंसल और सचिन बंसल ने दो हज़ार सात में शुरू किया था, लेकिन कुछ साल पहले ही कंपनी की सतहत्तर परसेंट हिस्सेदारी वॉलमार्ट कंपनी ने पाँच हज़ार तीन सौ साठ करोड़ में खरीद ली। आपको बता दूं कि बिन्नी बंसल और सचिन बंसल आई I T Delhi में बैचमेट थे और फ्लिपकार्ट खोलने से पहले अमेज़न में काम भी कर चुके थे। साल दो हज़ार सात से नौ साल तक सचिन बंसल कंपनी के सी ई ओ बने रहे, लेकिन दो हज़ार सोलह में बिन्नी बंसल कंपनी के सी ई ओ बन गए और सचिन बंसल ने एग्जीक्यूटिव चेयरमैन का पद संभाल लिया। लेकिन फिर अगले ही साल दो हज़ार सत्रह में फ्लिपकार्ट को एक नया सी ई ओ मिला जिसका नाम था कल्याण मूर्ति। दोस्तों ये कल्याण मूर्ति फ्लिपकार्ट में इन्वेस्ट करने वाली कंपनी टाइगर ग्लोबल में बतौर एग्जीक्यूटिव थे। इसके अलावा बिन्नी बंसल को पूरे ग्रुप का सी ई ओ बनाया गया जिसमें मिंत्रा, जबंग और फोन पे भी शामिल है। इसके बाद सिक्स नंबर पर Ritesh Aggarwal, जो कि ओयो रूम्स के फाउंडर हैं। दोस्तों अट्ठारह साल की उम्र में Ritesh Aggarwal ने ओरेवल स्टेट्स प्राइवेट लिमिटेड की शुरुआत की। ओरेवल एक ऐसा स्टार्टअप प्लेटफॉर्म था जो हर जगह मौजूद होटल्स की लिस्ट बनाता था और उनकी बुकिंग लोगों के बजट में कम मूल्यों पर कराता था। लेकिन कुछ टाइम बाद रितेश को लगा कि रूम्स लोगों को कम कॉस्ट पर दिला तो देते हैं पर कस्टमर की सुख सुविधा को नजरअंदाज करके वो फैसिलिटीज को पूरा नहीं कर पाते। इसलिए साल दो हज़ार तेरह में रितेश ने ओरेवल स्टेज का नाम बदलकर ओयो रूम्स रख दिया, जिसमें कस्टमर को कम कीमत में आरामदायक रूम के साथ साथ अच्छी फैसिलिटीज भी मिलती हैं। दो हज़ार ग्यारह में रितेश ने सिर्फ एक होटल से गुड़गांव में ओरेवल स्टेज की शुरुआत की थी। फिर इसका नाम बदलकर धीरे धीरे इसे काफी सफलता प्राप्त हुई। अब ओयो रूम्स ने इंडिया में चार हज़ार होटल्स एक सौ साठ सिटी से भी ज्यादा में लॉन्च किए हैं। इसी के साथ Ritesh Aggarwal चार हज़ार पाँच सौ करोड़ की कुल संपत्ति के साथ इंडिया के यंगेस्ट सेल्फ मेड billionaire बन गए हैं। इसके बाद सेवन नंबर पे Bhavish Aggarwal, जो कि ओला कैब कंपनी के फाउंडर हैं। साल दो हज़ार दस में भाविश ने ओला कैब की शुरुआत की थी। दोस्तों ओला कैब की शुरुआत एक खराब ट्रिप के अनुभव से हुई थी। दरअसल एक बार बैंगलोर से बांदीपुर की यात्रा के लिए भाविश ने एक कार बुक की थी। बीच रास्ते में ड्राइवर ने ज्यादा पैसों की मांग की और मना करने पर सफर वहीं रोकने की धमकी दी। उसके खराब बर्ताव की वजह से भाविश को कार छोड़कर बस में जाना पड़ा। उसके बाद भाविश ने सोचा कि उनकी तरह बाकी कई लोग भी इसी तरह की परेशानी का सामना करते होंगे। इसी परेशानी की सोच के चलते चलते उन्होंने दो हज़ार दस में ओला कैब की शुरुआत की। आज ओला कैब पाँच लाख से भी ज्यादा गाड़ियों के साथ अपनी सेवाएं लगभग सौ से भी ज्यादा शहरों में दे रही है और भारत की सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट में भी अपना नाम दर्ज करा चुकी है। इसी के साथ भाविश तीन हजार पाँच सौ करोड़ की कुल संपत्ति के साथ I I F L Wealth Hurun India forty and under self made rich की लिस्ट में भी शामिल हो गए हैं। तो दोस्तों ये थे इंडिया के यंगेस्ट सेल्फ मेड billionaire.
इनमें से आपको कौन ज़्यादा इंस्पायरिंग लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके।